कि मेरा एक फ्रेंड है, गांव का ही है, और वो यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो डालता है, लेकिन वो जो शॉर्ट वीडियो डालता है उसमें वो बैकग्राउंड में हिंदी गाना यूज करता है। तो वो यूट्यूब पे इस तरीके से वीडियो डाल रहा था, तो क्या हुआ कि उसके वीडियोस पे बहुत सारे वीडियोस पे Copyright Claim आ गया। उसके बाद वो एक दिन मेरे पास आता है और बोलता है कि राहुल देखो मेरे चैनल पे ये मेरे वीडियोस पे Copyright Claim आ जाता है, तो ऐसा क्या करें कि मेरे वीडियोस पे Copyright Claim ना आए। तो मैंने उसको बता दिया कि तुम गाना मत यूज करो, Copyright Claim नहीं आएगा। लेकिन वो बोला कि नहीं, मुझे गाना यूज करना है, तुम कुछ ऐसा ट्रिक बताओ कि मैं अपने शॉर्ट वीडियो पे गाना भी यूज करूं और Copyright Claim भी ना आए। तो मैंने उसको एक ऐसा ट्रिक बता दिया कि वो अभी शॉर्ट वीडियो भी डालता है, वो गाना भी यूज करता है, लेकिन उसके शॉर्ट वीडियो पे Copyright Claim नहीं आता है। तो मैंने उसको कौन सा ट्रिक बताया, चलिए मैं आप लोग को अच्छे से बता देता हूं, ताकि अगर आप लोग भी इस ट्रिक को यूज करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो जो ट्रिक मैंने अपने दोस्त को बताया उस ट्रिक को सबसे पहले मैंने खुद एक्सपेरिमेंट किया कि क्या कोई ऐसा ट्रिक हो सकता है या फिर नहीं। तो यूट्यूब को मैंने अच्छे से देखा तो वहां पे यूट्यूब का एक ऐसा भी अपडेट है कि अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं और, और अगर आप उसमें गाना यूज करना चाहते हैं, कोई भी गाना, तो आप यूज भी कर सकते हैं, लेकिन आपके वीडियो पे Copyright Claim नहीं आएगा। तो वही ट्रिक मैंने उसको भी बताया था। तो यहाँ पे मैं आप लोग को सबसे पहले अपना यहाँ पे मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया है वो मैं आप लोग को दिखा देता हूं, ताकि आप लोग को भी प्रूफ हो जाए। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एक, एक कल भी मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया, दोबारा किया, अभी काम कर रहा है कि नहीं, और पहले भी मैंने किया हुआ था। तो यहाँ पे देख सकते हैं चौदह घंटा पहले मैंने एक शॉर्ट वीडियो डाला था, मेरा एक गेमिंग चैनल था, मैंने कभी बहुत पहले बनाया था, इसमें अभी वीडियो अपलोड नहीं करते। तो इसमें मैंने यहाँ पे जो पबजी का गेम प्ले है वो मैंने डाला और इसमें मैंने एक गाना भी यूज किया है। यहाँ पे देख सकते हैं, इस शॉर्ट वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर के देख सकते हैं कि इस गेम प्ले में यहाँ पे गाना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने इसलिए यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिख दिया टाइटल में ही PUBG game play with Hindi song, ताकि मुझे भी याद रहेगा कि इसी शॉर्ट वीडियो में मैंने यहाँ पे हिंदी सॉन्ग यूज किया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने डाला तो इसमें भी अच्छा खासा व्यूज भी आ गया, पाँच सौ उन्नीस व्यूज आ गया, जो मैंने यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं किया था और व्यूज आ गया। और इसमें अगर मैं आप लोग को इसका पूरा डिटेल दिखाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे रेस्ट्रिक्शंस लिखा हुआ है, और अगर कोई भी वीडियो पे Copyright Claim आ जाता है तो यहाँ पे जहां नन लिखा हुआ है वहां पे Copyright Claim लिखा हुआ आ जाता है। तो इस वीडियो पे Copyright Claim नहीं है, तो इससे ये प्रूफ हो जाता है कि ये जो ट्रिक है अभी काम करता है। अगर आप अपने शॉर्ट वीडियो पे गाना यूज करेंगे तो Copyright Claim नहीं आएगा। तो चलिए मैं आप लोग को ट्रिक बता देता हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग किस तरीके से करते हैं कि अपना कैमरा ओपन करते हैं, उसके बाद वहां पे दूसरे साइड में एक जगह गाना बजाते हैं और अपना लिपसिंग कर लेते हैं। उसके बाद वो लिपसिंग करते हैं, फिर बाद में क्या करते हैं, काइन मास्टर एप्लीकेशन में जाते हैं और वहां पे अपना हिंदी गाना जो लिपसिंग किए थे वो मैच नहीं हो रहा होता है, तो काइन मास्टर एप्लीकेशन में जाकर के सॉन्ग मैच करते हैं अपने लिप्स के साथ, ताकि वो जो गाना है, वो जो वीडियो उन्होंने बनाया है वो अच्छा लगे। इस तरीके से हो जाता है। लेकिन आपको इस तरीके से नहीं करना है। आपको क्या करना, आप जो भी वीडियो इस तरीके से कैमरे से शूट करते हैं या फिर कहीं भी शूट करते हैं तो उसमें आपको गाना उस टाइम में आपको एडिट करते टाइम नहीं लगाना है। अगर आप एडिट करते टाइम उसमें अगर हिंदी गाना या फिर कोई भी गाना यूज करेंगे तो आपके वीडियो पे Copyright Claim आ जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको यूट्यूब पे आना है, उसके बाद यहाँ पे जो प्लस का आपको आइकन देखने के लिए मिलता है, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्रिएट ए शॉर्ट का ऑप्शन मिलता है, या फिर अपलोड वीडियो के भी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फिर भी आपका शॉर्ट वीडियो यहाँ पे बन जाएगा। तो यहाँ पे क्रिएट ए शॉर्ट ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ तो ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो ऊपर आपको ऐड म्यूजिक का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, तो आपको इस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे जो आपने यहाँ पे वीडियो बनाया लिपसिंग के साथ, जो भी आपने गाना बजाया था उसको आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। सर्च करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं सर्च का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है और जो भी गाना है, जो भी सॉन्ग है उसको यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो सर्च करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए फिलहाल मैं यहाँ पे कोई भी सॉन्ग अभी फिलहाल यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये सॉन्ग मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब आपको क्या करना है, ये जो आपको एरो का बटन देखने के लिए मिलता है आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये जो आपने गाना सेलेक्ट किया वो यहाँ पे आ जाएगा। अब क्या करना है कि आपने जो वीडियो बनाया हुआ है, मतलब कैमरे से आपने वीडियो बनाया है, वो यहाँ पे आपको गैलरी से ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे गैलरी का आइकन देखने के लिए मिलता है, इस पर क्लिक करना है। तो आपकी गैलरी में जो भी यहाँ पे वीडियो होगा वो यहाँ पे सारा शो करता है। तो चलिए फिलहाल मैं यहाँ पे कोई भी अभी वीडियो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से एक वीडियो को सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे ऐसा वीडियो देखने के लिए मिलता है, तो डन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऐसा यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा। अब यहाँ पे आप लोग को लग रहा होगा कि अब यहाँ पे गाना अलग चलेगा और मेरा जो वीडियो अलग चलेगा, तो यहाँ पे मैच नहीं होगा। तो मैच करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एडजस्ट का आपको एक बटन आपको देखने के लिए मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपने जो अपने वीडियो में, शॉर्ट वीडियो में जो आपने लिपसिंग किया हुआ है, जिस भी लाइन, पूरा गाना तो आपने नहीं बनाया होगा, गाना का कोई भी एक लाइन आपने गाया होगा या फिर बोला होगा, तो वही आपको यहाँ पे इस तरीके से एडिट कर लेना। मान लीजिए कि इस पार्ट में आपका यहाँ पे जो आपने गाया है वो सॉन्ग के इस पार्ट में है, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो आपको डन बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक राइट का बटन इस तरीके से टिक का आपको ऑप्शन मिलता है, आप क्लिक कर देना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपने जो गैलरी से अपना वीडियो सेलेक्ट किया वो यहाँ पे प्ले हो जाएगा और आपने जो अभी यूट्यूब यहाँ पे म्यूजिक जो आपने ऐड किया वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को ये ध्यान से देख लेना है कि जो भी गाना है वो आपके लिप्स के साथ मैच कर रहा है कि नहीं। अगर वो मैच कर रहा है तो आपको क्या करना है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यहाँ पे लिप्स मैच ही नहीं होगा। तो शुरू शुरू में अगर आप यहाँ पे ट्राई करेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल होगा, थोड़ा दिक्कत होगा, लेकिन यहाँ पे जब आप रेगुलर इसी तरीके से करेंगे तो यहाँ पे आप लोग का आदत हो जाएगा और आप तुरंत यहाँ पे अपना सॉन्ग के साथ अपना लिप्स भी मैच कर पाएंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं उसके बाद जो भी आप अपना टाइटल वगैरह रखना चाहते हैं रख सकते हैं। फिर विजिबिलिटी में आपको पब्लिश सेलेक्ट करके आपको अपलोड कर देना है। तो अगर आप इस ट्रिक को यूज करके अगर यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं, साथ में अगर आपके शॉर्ट वीडियो पे हिंदी गाना या फिर कोई भी गाना होता है, फिर भी आपके शॉर्ट वीडियो पे Copyright Claim नहीं आएगा। और इसी ट्रिक को मैंने अपने फ्रेंड को भी बताया है और वो अभी यूट्यूब पे अपलोड करता है, शॉर्ट वीडियो भी अपलोड करता है, गाना भी होता है, लेकिन उसके वीडियो पे Copyright Claim नहीं आता है। और यहाँ पे मैंने आप लोग को प्रूफ भी दिखाया कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो गेम प्ले वीडियो मैंने डाला इसमें हिंदी सॉन्ग है, फिर भी इस पर Copyright Claim नहीं आया है, क्योंकि मैंने जो ट्रिक अभी आप लोग को बताया उसी ट्रिक को अप्लाई करके मैंने इस शॉर्ट वीडियो को यूट्यूब पे डाला हुआ है। तो अगर आप इस वीडियो को भी देखना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोज देखने के लिए आपको इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।